जो इस वीडियो में हम hetrotrophs के बारे में पूरी नॉलेज लेंगे। पहली बात तो hetrotrophs होता क्या है? hetrotrophs के अंतर्गत वो organism आते हैं जो अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते, मतलब अपने फूड के लिए दूसरों पर डिपेंड रहते हैं। जैसे प्लांट अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, उन्हें ऑटोट्रॉप कहते हैं। इसका अपोजिट hetrotrophs के अंतर्गत वो organism आते हैं जो अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते। इसके अंतर्गत कई तरह के organism आते हैं, जैसे कुछ organism जो सिर्फ प्लांट पे डिपेंड रहते हैं, जो अपना भोजन सिर्फ प्लांट से लेते हैं, तो उन्हें हम हर्बीवोरस कहते हैं। जैसे एग्जांपल रैबिट और काउ, ये दोनों सिर्फ अपना भोजन प्लांट से ही लेते हैं। जबकि कुछ organism जो एनिमल में डिपेंड रहते हैं उन्हें हम कार्निवोरस कहते हैं। कार्निवोरस के अंतर्गत वो organism आते हैं जो सिर्फ एनिमल को खाते हैं, जैसे लॉयन और टाइगर। ओमनीवोरस के अंतर्गत वो organism आते हैं जो प्लांट और एनिमल दोनों को खाते हैं, जैसे कॉकरोच और मैन। कॉकरोच और मैन सब कुछ खा सकता है, प्लांट भी खा सकता है, एनिमल भी खा सकता है। डेट्रीवोरस के अंतर्गत वो organism आते हैं जो ऑर्गेनिक मैटर को खाते हैं इन the soil, जो सॉइल में ऑर्गेनिक मैटर प्रेजेंट होता है ना, उसको डाइजेस्ट करके खाते हैं, जिसे हम डेट्रीवोरस organism कहते हैं। इसका एग्जाम्पल अर्थवर्म है। और जो organism फ्रूट्स ओनली फ्रूट्स खाते हैं उन्हें हम फ्रूगीवोरस कहते हैं, जैसे बर्ड और बैट, ये सिर्फ फूड फ्रूट्स से ही अपना भोजन लेते हैं। और सैंगीवोरस के अंतर्गत वो organism आते हैं जो खून पीते हैं इंसान का, जैसे लीच और फीमेल मॉस्किटो, इसको हम सैंगीवोरस कहते हैं। और सैप्रोजोइक, सैप्रोजोइक के अंतर्गत वो organism आते हैं जो डिकेइंग एनिमल को खाते हैं, डिकेइंग डेड organism जो पड़े होते हैं एनिमल, उनको खाते हैं, उन्हें हम सैप्रोजोइक कहते हैं। और सैप्रोफिटिक किसे कहते हैं? जो डिकेइंग प्लांट्स, मतलब पत्तियाँ, लीव्स या प्लांट्स का कोई भी पार्ट डिकेइंग पड़ा हुआ है उसको खाकर अपना भोजन लेते हैं, उन्हें हम सैप्रोफिटिक organism कहते हैं। इस प्रकार hetrotrophs में इतने ही इम्पोर्टेंट organism है, यही आपको जानना है। पूरी एनसीईआरटी में कहीं ना कहीं ये सारे वर्ड्स दिए हुए हैं। अगर आपको इन सब का नॉलेज नहीं होता है तो आपको आगे समझने में बहुत दिक्कत होती है। बहुत छोटी सी चीज़ पर नहीं आती तो फिर उसको समझ में ही नहीं आता है, इसलिए आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है। Thank you, I hope आपको समझ में आया होगा।